नमस्कार किसान भाइयों, किसान साथियों, एक उन्नत और एक बहुत अच्छा उत्पादन लेने के लिए गन्ना फ़सल में कई स्पेशल खाद डालना बहुत आवश्यक है। कुछ खाद गन्ना फ़सल की जड़ों पे काम करती है, कोई खाद गन्ने की मोटाई पे काम करती है और कोई खाद गन्ने की लंबाई पे काम करती है। कोई खाद जो हरापन है, जिससे फोटोसिंथेसिस की जो क्रिया है वो बहुत अच्छी होती है गन्ने में या अन्य सभी फ़सलों में, उस पे काम करती है। तो सभी प्रकार की जब खादों का समावेश अच्छे से होगा हमारी फ़सल में, तब जाके आप 100 प्लस का उत्पादन गन्ने से ले पाएँगे। किसान भाइयों, आज की इस वीडियो में मैं आपको छह सात खाद ऐसे बताऊँगा जो आप बेसल डोज से इस्तेमाल करेंगे। बेसल डोज से मतलब है कि जब आप अपने गन्ने खेत की तैयारी करें किसान भाइयों, तभी आपको कौन कौन सी खादों का प्रयोग करना चाहिए। उस समय से लेकर और कटाई तक कौन कौन सी ऐसी खाद है जिनका इस्तेमाल करके हम बहुत अच्छा उत्पादन ले सकते हैं। आज इस वीडियो में ये सारी बातें हम डिस्कस करेंगे। कौन सी खाद जड़ों का विस्तार करती है, कौन सी खाद मोटाई पे काम करती है, कौन सी खाद लंबाई पे काम करती है और कैसे काम करती है, ये सारी की सारी बातें जानने की कोशिश करेंगे। अगर आप इन सारी खादों का प्रयोग अपनी गन्ना फ़सल में बेसल डोज से ही करेंगे तो किसान भाइयों बहुत जबरदस्त उत्पादन आप अपनी गन्ना फ़सल से निकाल पाएँगे। किसान साथियों, सबसे पहले हम बात करते हैं अपने, जब हम खेत की तैयारी कर लेते हैं तो सबसे पहला काम किसान भाइयों कूड़ी के खाद का है। ये बिल्कुल सिद्ध हो चुका है और इस पे जो है कई बार वैज्ञानिकों ने, कृषि कृषि वैज्ञानिकों ने शोध भी करा कि जब हम अपनी मिट्टी में कूड़ी का खाद डालते हैं तो हमारा जो आ, आ, हमारी जो जमीन है वो एक्टिवेट हो जाती है किसान भाइयों। बिना कूड़ी के खाद के आप रासायनिक खाद का इस्तेमाल करते हैं तो उसका भी रिजल्ट आपको पूरा नहीं मिल पाता। तो हो सके तो सबसे पहली जो रिक्वायरमेंट है वो कूड़ी का खाद है। आप कूड़ी का खाद अपने खेतों में जरूर डालें किसान भाइयों। दो बुग्गी का बीघा ना मिले तो कम से कम एक बुग्गी का बीघा, एक एकड़ में पांच से छह बुग्गी खाद आप जरूर डालिए। उसके बाद खाद स्टार्ट होते हैं सारे के सारे। किसान साथियों, सबसे पहला नंबर खाद का है कैल्शियम नाइट्रेट। आपको बुआई में जरूर बिल्कुल इस्तेमाल करना, जड़ों का विस्तार होगा, हरापन बढ़ेगा। और सबसे बड़ी बात मैं आपको बताऊँ, जो भी पौधा आपका जमीन में से निकलेगा वो मोटा निकलेगा उंगली के बराबर, अगर आप अच्छा कैल्शियम नाइट्रेट का इस्तेमाल कर रहे हैं किसान भाइयों। दूसरी जो हमारी खाद है किसान भाइयों वो है ह्यूमिक एसिड। मैं कई सारी वीडियो में बता चुका हूं, लेकिन आज हम फर्टिलाइजर पे ही, बेसल डोज पे ही बात कर रहे हैं। किसान साथियों, ह्यूमिक एसिड का काम क्या होता है? जड़ों का विस्तार करना।
ज़मीन को भुरभुरी बनाना। किसान साथियों, जो भी ज़मीन में हमारी अवशेष होते हैं, वो सड़ते हैं और उनका ह्यूमिक ही बनता है, उससे हमारी मिट्टी में भी सुधार आता है। तो किसान भाइयों, ह्यूमिक एसिड का प्रयोग बहुत ज़रूरी है। जिनकी ज़मीन, जिनका जमाव अच्छा नहीं आता, वो पाँच किलो ह्यूमिक एसिड एक एकड़ में डाल के देखो, आपका जमाव भी निश्चित रूप से आएगा, जल्दी ब्याज चलेगा। और जो तृतीयक जड़ होती है, जो सबसे ज़्यादा भोजन बनाने का काम करती है, उसको बढ़ाने का काम करता है ह्यूमिक एसिड। तो किसान साथियों, दो खाद हो गए, एक ह्यूमिक एसिड बिल्कुल मस्ट है पाँच किलो, दूसरा खाद हो गया हमारा कैल्शियम नाइट्रेट। किसान भाइयों, तीसरा हमारा खाद है जो आजकल सरकार जिस पर सब्सिडी भी दे रही है, और मैंने एक वीडियो भी बनाई थी किसान भाइयों उस पर, वो है जिप्सम। आप एक एकड़ में सौ किलो जिप्सम का प्रयोग करिए, कैल्शियम और सल्फ़र का नेचुरल सोर्स है। आपकी ज़मीन की पीएच वैल्यू बढ़ी है, उसको भी बिल्कुल ठीक कर देगा। ब्यांत बढ़ेगा, लंबाई बढ़ेगी, मोटाई बढ़ेगी किसान साथियों। ये तीन खाद बिल्कुल मस्ट हैं और जिप्सम आपको सिर्फ़ तीन रुपए किलो मिलेगा, वो भी कंपनी से। बढ़िया सरदार वालों का आता है, आप कहीं से भी मंगवा लेना। तीन रुपए किलो में सौ किलो खाद, सौ किलो यानी दो कट्टे पचास पचास किलो के आपको एक एकड़ में डालने किसान भाइयों। तीन खाद हो गए, नंबर एक कैल्शियम नाइट्रेट, नंबर दो ह्यूमिक एसिड, नंबर तीन जिप्सम। किसान साथियों, डीएपी का प्रयोग हम हमेशा करते हैं और डीपी डीएपी का सबसे ज़्यादा फ़ायदा हमें मिट्टी, जब हम बेसल डोज देते हैं, मिट्टी में मिलाने से ही मिलता है। किसान साथियों, इस वक्त आपको एक बैग डीएपी का भी इस्तेमाल करना है अपने गन्ने की बुआई में। पचास किलो आप डीएपी का भी इस्तेमाल करिए किसान साथियों। अब हमारे चार खाद हो गए, चार का पाँच मानिए किसान भाइयों, क्योंकि जो हमने शुरू में बताया वो सबसे आवश्यक है, वो है गोबर की सड़ी हुई खाद, जो इन सब खादों को एक्टिवेट करेगी किसान साथियों। किसान भाइयों, इनके बाद आता है माइक्रोन्यूट्रिएंट्स का नंबर। किसान भाइयों, बाज़ार में आपको बहुत सारे माइक्रोन्यूट्रिएंट्स मिलेंगे, लेकिन मैं पर्सनली बताऊँ, एक तो सबसे ज़्यादा मैं इस खाद को क्यों प्रेफर करता हूँ, एक तो भारत में बनी हुई चीज़ है, दूसरी चीज़ इसका रिजल्ट भी अच्छा है, बहुत सारे किसानों ने इसको आजमा भी रखा और आपने भी जरूर डाली होगी। मैं सागरिका की बात कर रहा हूँ किसान साथियों, दानेदार सागरिका आपको एक बैग बुआई में इस्तेमाल करना दस किलो चार सौ रुपये का आता है। इसके अंदर सारे के सारे माइक्रोन्यूट्रिएंट्स है, जमीन को भी सुधारने का काम करता है, जड़ों का विस्तार करता है, गन्ने की मोटाई, लंबाई, हरेपन, हर चीज पे ये काम करता है किसान साथियों। तो किसान भाइयों, माइक्रोन्यूट्रिएंट्स अगर आप चाहें तो किसी और कंपनी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन माइक्रोन्यूट्रिएंट्स डालना भी बहुत आवश्यक है किसान भाइयों। किसान भाइयों, अगला खाद है हमारा पोटाश। पोटाश हमारे पौधों के लिए बहुत ही आवश्यक है। पोटाश का प्रयोग बहुत ही कम किसान करते हैं। इसकी डेफिशिएंसी हमारी ज़मीन में पाई गई, जिसके कारण पोटाश हमारे तने को मजबूत करता है, रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़ाता है, फोटोसिंथेसिस की जो क्रिया है उसमें भी ये बहुत अच्छा रोल निभाता है किसान भाइयों। तो किसान साथियों, पोटाश का भी हमें जरूर इस्तेमाल करना। बेसल डोज में आप यूरिया का प्रयोग ना करें, वो हम पहले पानी पे जब हम अपने गन्ने को पहला पानी देते हैं उस पर केवल और केवल पाँच किलो बीघे के हिसाब से हम यूरिया का प्रयोग कर सकते हैं। वो जब आपका पूरा का पूरा गन्ना बाहर निकल जाए और उस टाइम पे आपको दवाई का भी प्रयोग करना किसान साथियों, किसी अच्छी जो कनस वैसे हमारे गन्ने को बचाए, क्योंकि जैसे हम यूरिया का प्रयोग करेंगे तो हमारे गन्ने में रोग लगने की जो आ, बहुत आशंका बढ़ जाती है किसान साथियों। और क्योंकि हमने बेसल डोज में बहुत अच्छी खाद की मात्रा इस्तेमाल करी तो आप जो जब पहला पानी देंगे तो उसमें आप कोई भी खाद ना डालें। ये ज़मीन में जो खाद आपने डाली ये आपकी तीसरे पानी तक काम करेगी, क्योंकि बहुत अच्छी आपने खुराक अपनी ज़मीन को अपने अपने गन्ने को पहले ही दे दी। किसान साथियों, कुछ लोग कहेंगे, कुछ किसान भाई मेरे कहेंगे कि ये बहुत ज़्यादा खाद, ये बहुत ज़्यादा खाद नहीं है मेरे भाइयों, क्योंकि गन्ना एक बहुत ही लंबी, तगड़ी और मज़बूत फ़सल है। इसको बहुत ज़्यादा न्यूट्रिशन की आवश्यकता होती है। और हमारे क्षेत्र में किसान साथियों, लगातार हम गन्ना और गेहूँ, गन्ना और गेहूँ की ही बुआई करते हैं तो हमें बहुत ज़्यादा खाद और बहुत ज़्यादा ध्यान रखने की आवश्यकता पड़ती है ताकि हमारी जो फ़सल है उसकी पैदावार ना घटे। और ये जो सारी खादें मैंने बताई हैं किसान साथियों, ये बिल्कुल आवश्यक है। कोई ज, कोई जड़ पे काम करेगी, कोई फोटोसिंथेसिस बढ़ाएगी, कोई मोटाई पे काम करेगी, कोई लंबाई पे। और किसान साथियों, अगर आप इन सब खादों का प्रयोग करेंगे तो निश्चित रूप से आपका बहुत ज़बरदस्त गन्ना शुरुआत से ही चलेगा। और जब ज़मीन से ही हमारी जो फ़सल है वो अच्छी चलती है तो किसान भाई वो लास्ट तक नहीं दबती। आपने ये भी नोट करा होगा, जो गन्ना शुरू में ही अच्छा चल जाएगा, जो खेत शुरू में ही अच्छा चल जाता है, वो लास्ट तक नहीं दबता किसान साथियों। तो किसान भाइयों, आज हमने सारे फर्टिलाइज़र पे बात करी, उनकी बेसल डोज के बारे में। आप इन सब खादों का प्रयोग करें, आपका गन्ना ज़बरदस्त जमाव होगा, ज़बरदस्त कल्ले निकलेंगे और शुरू से ही बहुत अच्छा ब्यांत उसमें चलेगा। धन्यवाद।